Hello friends and welcome back to my channel Shamli's creativity. सबसे पहले तो मैं आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद कहना चाहूँगी कि आप सभी को मेरे बनाए हुए वीडियोस बहुत पसंद आ रहे हैं। लेकिन मेरे कई व्यूवर्स ऐसे हैं जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है, तो प्लीज़ मेरे चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर कर दीजिए और हाँ, हिट द लाइक बटन और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ इसे SHARE करिए। लेकिन अगर आपको ये वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर करिए। इससे क्या होता है कि मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता है और मैं बहुत अच्छे DIYs करने की कोशिश करती हूँ। तो आज का जो मेरा DIY है, जैसे कि आपको नाम से ही पता चल गया कि मेरा DIY बहुत amazing है। तो चलिए देरी नहीं करते हैं और वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो मैंने लिया है ये तीन कंटेनर जो कि टिन के हैं और आपके घर पे भी हमेशा इस प्रकार के मिठाइयाँ आती रहती हैं, रसगुल्ले, गुलाब जामुन सभी को पसंद होते हैं, लेकिन हम इसी को रिसाइकल करेंगे। तो सबसे पहले मैंने लिया है इसमें वाइट एक्रेलिक कलर। आप वाइट एक्रेलिक कलर के जगह आप वॉल पेंट भी ले सकते हैं या आप जैसो का भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैं इस वाइट कलर से पूरे टिन को कवर कर दूंगी। अब मैंने यूज़ किया है कुछ इस तरीके के स्टोन्स जो कि आपको आपके घर के आसपास कहीं ना कहीं मिल जाते हैं। तो मैंने भी यही स्टोन्स को अच्छे से धो के सुखा लिया था और उसके बाद मैंने इसमें भी पेंट किया है। तो जैसे इस आपको पता है कि हर बार मैं वाइट प्राइमर का यूज़ करती हूँ, तो मैंने इसी तरीके के जितने भी स्टोन्स थे सब में वाइट प्राइमर का यूज़ कर लिया है। और इसके बाद हम कुछ देर तक इन्हें ड्राई होने के लिए रख देंगे। तो जैसे कि मैंने अभी कंटेनर को धोया, उसके बाद पेंट किया और उसके बाद उन्हें सुखाया। इसी तरीके से हम ये सारे स्टोन्स को भी अच्छी तरीके से ड्राई होने के लिए रख देंगे। तो ये देखिए ड्राई हो, होने के लिए मैंने ये रखे हुए हैं और इसके बाद मैं इनके ऊपर कुछ आर्ट वर्क करने वाली हूँ। तो आप इन स्टोन्स के जगह ये जो छोटे स्टोन्स आते हैं कलरफुल वाले, उनका भी आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैंने इसमें ये दोनों स्टोन्स का ही यूज़ किया।
हमारा ये टिन कैन सूख के रेडी हो चुका है। अब बारी आती है इसमें कलरिंग करने की। तो मैंने इसमें लिया है ओशन ब्लू कलर। तो इसे बनाने के लिए मैंने वाइट कलर और स्काई ब्लू कलर का यूज़ किया है और इसको मैंने अच्छे से मिक्स करके थोड़ा सा डार्क ब्लू कलर भी मिक्स किया था और तीनों को मिक्स करने के बाद ये कलर मुझे मिला है। तो इसको भी मैं अच्छे से तीनों जो कंटेनर लिए हैं, तीनों कंटेनर को मैं अच्छे से पेंट कर दूंगी। और पेंट होने के बाद मैं इसे धूप में थोड़ी देर सुखाने के लिए रख दूंगी, जिससे कि ये अच्छे से सूख जाए। और आप इसके पेंट होने के बाद इसमें आप प्राइमर का भी यूज़ कर सकते हैं। प्राइमर करने से क्या होता है कि जो आपका पेंट है वो ज़्यादा दिनों तक टिका रहता है। अब बारी आती है इन वाइट स्टोन्स को कलर करने की। तो मैंने इसमें सबसे पहले पिंक कलर किया है और इसी तरीके से मैंने बाकी के जो स्टोन्स हैं उसमें भी डिफरेंट डिफरेंट कलर का यूज़ किया है। तो मैं जब ये कलर कर रही थी तो मुझे लग रहा था कि पता नहीं ये बनने के बाद कैसे लगेंगे, बट बनने के बाद ये बहुत ही खूबसूरत लग रहे थे। अब देखिए ये मैंने कंटेनर्स को धूप में सुखाने के लिए रख दिए हैं। धूप में सूखने के बाद इसमें मैं कलर करना स्टार्ट करूँगी। तो आपको समझ में आ ही गया होगा कि मैं आखिर बना क्या रही हूँ। तो अब मैंने कुछ नहीं किया है, सिंपल बस मैं पेंट लेते जा रही हूँ और उसमें बस पेंट करते जा रही हूँ। लेकिन ये पेंट आपको अपने मन से करना है, आप कुछ भी इसमें पेंट कर सकते हैं, लेकिन मैं जो बनाने वाली हूँ वो कुछ थोड़ा डिफरेंट है। तो बस मैंने लिया है ब्रश और उसे पेंट करते ही जा रही हूँ। तो देखिए कितना सुंदर बन के ये रेडी हुआ है। अब देखिए हमारे स्टोन्स भी सूख कर रेडी हो गए हैं। अब मैं आपको बता देती हूँ कि मैं बनाने वाली हूँ इन स्टोन से फ़िश। तो देखिए आप स्टोन आर्ट से कुछ भी बना सकते हैं। आपने अगर मेरा स्टोन आर्ट नहीं देखा है तो मैंने अपने एक और वीडियो में स्टोन आर्ट किया था जिसका नाम था जेन कॉर्नर। तो प्लीज़ आप मेरे उस वीडियो को ज़रूर देखिए, तो उसमें आपको जो मैंने कुछ बनाए थे स्टोन आर्ट्स, वो बहुत सुंदर बनाए थे, तो ज़रूर से मेरा वो वीडियो आप देखिए। तो इस तरीके से मैंने इसमें पेंट करके थोड़ा सा उसे फ़िश का लुक दिया है। तो ये स्टोन बनने के बाद जो फ़िश दिख रही थी रियली बहुत ही सुंदर दिख रही थी। तो देखिए ये फ़िश जितनी भी बनाई हूँ मैंने वो बहुत ही बहुत ही सुंदर लग रही है। अब हम क्या करने वाले हैं, ये जो फ़िश बन के रेडी हो गई है, लेकिन ये खाने के लिए नहीं है, इसे मैं लगाने वाली हूँ अभी उस कंटेनर पे। तो मैंने टोटल नाइन फ़िश ऐसे रेडी कर ली हैं और इनके जो टेल हैं वो भी रेडी कर लिए हैं। तो मैं एक बॉक्स में तीन फ़िश को चिपकाऊंगी और आप इसमें कुछ अच्छा ही ग्लू का यूज़ करिए, जिससे क्या होता है कि वो बहुत अच्छे से स्टिक होता है, निकलता नहीं है। तो मैंने देखिए इस वाले कंटेनर में एक रेड कलर की, ब्लू कलर की और ऑरेंज कलर की फ़िश को लगा दिया है। दूसरे कंटेनर में मैंने लिया है ये येलो कलर की फ़िश और उसकी जो टेल मैंने बनाई हूँ वो है पिंक कलर की। तो ये जो पिंक कलर के हैं ये वही वाले स्टोन हैं जो कि आप यूज़ कर सकते हैं, ये ऑलरेडी कलरफुल रहते हैं तो इसमें हमें और कलर्स करने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती है। अब मैं जो सेकेंड वाली फ़िश लगाने वाली हूँ वो है ब्लू कलर की बहुत ही प्यारी सी और क्यूट सी फ़िश। तो ये भी फ़िश बहुत ही प्यारी है। तो इसकी भी जो, इसका जो मैंने टेल लिया है मैंने ये भी वही छोटे से स्टोन से ही इसमें बनाया है। अब थर्ड जो मैंने इसमें लगाया है वो है मेरी रेड कलर की फ़िश। तो इसी तरीके से मेरा ये जो सेकेंड कंटेनर है वो भी रेडी हो गया है। तो अब ये देखिए दोनों कंटेनर मेरी रेडी हो गए हैं। अब बारी आती है मेरे थर्ड कंटेनर की। तो थर्ड कंटेनर में भी मैंने इसी तरीके से जो बाकी की तीन फ़िश हैं उन्हें भी मैंने अच्छी तरीके से इसे लगा लिया है। तो ये देखिए बनने के बाद सही में बहुत ही बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रहे थे। ये ऐसा लग रहा था कि जैसे कि आपको ओशन में, नदी में मछलियाँ तैर रही हैं और ये सही में बहुत ही खूबसूरत DIY है। तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बता बताइएगा कि आपको ये मेरा DIY कैसा लगा और आप भी इसे बनाने की कोशिश ज़रूर कीजिए। तो तो इस कंटेनर को आप एज अ प्लांटर यूज़ कर सकते हैं या तो आप किसी भी कॉर्नर पे रख सकते हैं, ये बहुत ही खूबसूरत लगेगा। मैंने तो इसे किचन में यूज़ किया है। किचन के आप स्पून या यूटेंसिल छोटे-छोटे आप रख सकते हैं। तो ये बनने के बाद किचन में भी बहुत ही सुंदर लग रहा था। तो मैं फिर मिलूँगी अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.